नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागते हैं और नज़र डालते हैं अचकी प्रमुख खबरों पर लदाग में 30 मीटर का दुरुबिन लगाना चाहता है भारत केमरिय विग्या नयों प्रोदगिक मंत्री डॉक्र हर्शवर्दन ने कहा कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा 30 मीटर उचा दुरुबिन जम्मु कश्मीर के लद्धा के लागरे में लगाना चाहता है इसे खगोली अनुसंधान की दिशा में महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है इस परियोजना में भारत, अमेरिका, कनाड़ा, जापान और चीन सज़दार है पहले से अमेरिका के हवाई प्रांत पे लगाया जाना था लेकिन वैधानिक अर्चनों के कारण अक्टूबर 2014 में ये काम रोकना पड़ा बाद में हवाई के उच्चितम नयायले ने इसके निर्मान के जारी मंजूरी को अवेत करार दिया दॉक्टर हर्शवर्दन ने कहा कि जब तक कोई उपचारिक फैसला नहीं हो जाता तब तक इस पर कोई टिपपनी करना संभव नहीं होगा कुछ तक्रीकी मुद्ध है कुछ मान दर्ण है जिसके अधार पर तय किया जाना है मोदी सरकार के दो साल राजपत पर विशाल समारों को होस्ट करेंगे अमिता बच्चन केंडर की राजक सरकार के दो वर्ष पूरे होने के मौके पर प्रदान मंतरी नरीन मोदी की मौझूदगी में बॉलिवूड महानायक अमिता बच्चन 26 में की शाम इंडिया गेट पर आयोजित विशाल समारों का संचालन करेंगे सूत्रों के मुताबिक प्रदान मंतरी ने सूचनायवं प्रसारन राज्य मंतरी के साथ एक बैठ़प के समारों के संबन में विस्तुरु चर्चा की केंद्र रहेंगे बूशन ने का मोदी से भी हाथ मिला सकते हैं केजरिवाल दिली के मुख्य मंतरी अर्वीन केजरिवाल को सिद्धान थीन बताते हुए उनके मित्र से विरोधिवे ने प्रशान बूशन ने डावा किया है कि नीजी लाप के लिए वे प्रधान मंतरी नरेन मोदी से भी हाथ मिला सकते हैं बूशन ने का कि जिस दिन उन्हें सहुलियत होगी वहां मोदी से हाथ मिला देंगे मुझे इस संबन में कोई सद्धे नहीं उन्हेग नियाए कि दिली सरकार और केंद्र सरकार कई मुद्धों को लेकर आमने सामने रहे हैं आप छटेक बात बूशन ने योगें राद्यों के साथ स्वराज अभियान की स्थापना की है अमेरिका में भारतियों के एक संबोधित करते हुए उन्होंने अफसोस जटाया कि वहां पहले केजरिवाल की इन विशेष्टाओं को पहचान न सके उन्होंने कहा कि अर्विन में मनमोहन सिहा सिंड्रोम है उन्होंने कभी खुद पैसे नहीं लिये लेकिन अपने आसपास के लोगों को पैसे लेने दिये